Hi friends, welcome to Learn Academy. और मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर है वेस्ट बंगाल के श्री पार्थो चैटर्जी ने मीटिंग होगा उनका 13 जून को, और जिन्होंने कहा था कि कॉलेज स्कूल से रिलेटेड बहुत ही सारी जानकारी हम सब तक पहुंचाएंगे। मैक्सिमम स्टूडेंट्स की इसकी वेट थी और उन्होंने आज जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है और मैंने वही आपको मैं कंप्लीट बताने वाला हूँ। बहुत ही सारी डिस्कशंस हुई है वहाँ पर कॉलेज को लेकर, स्कूल को लेकर, और मेनली फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स जो हैं हमारे calcutta university हो या जादवपुर यूनिवर्सिटी, जितनी भी सारी फाइनल यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स हैं, बड़ी बहुत ही बड़ी अपडेट है आप सभी के लिए और बाकी सारे स्टूडेंट्स के भी लिए। तो वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपने N I N I R F का रैंकिंग का वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से देख लीजिएगा। तो आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर ने कहा हेल्थ को लेकर, हेल्थ को लेकर उन्होंने बहुत ही कुछ कहा है, क्योंकि आप जिस तरीक़े से अभी की जो सिचुएशंस हैं हमारे भारत की और वेस्ट बंगाल की भी देखिए तो बहुत ही ख़राब स्थिति में, क्योंकि कोरोना वायरस जो है वो बढ़ते जा रही है। तो स्टूडेंट्स की हेल्थ, भले ही वो स्कूल स्टूडेंट्स हों या आप कॉलेज स्टूडेंट्स हों, तो अभी इस दौरान जो पॉसिबल नहीं है जो नया एकेडमिक सेशन स्टार्ट होने की, या अगर आप सोच रहे हैं कि जुलाई मंथ तक स्कूल जो स्कूल्स एंड कॉलेजेस है वो भी ओपन हो जाए, बट अभी किसी भी तरीक़ा से पॉसिबल नहीं है। और जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर है वो भी किसी तरीक़ा का लापरवाह नहीं लेना चाहते हैं अपने स्टूडेंट्स के साथ, ठीक है फ्रेंड। लेकिन जो उच्च माध्यमिक एग्ज़ाम यानी क्लास ट्वेल्व की एग्ज़ाम होने वाली है वो होने वाली है, किसी भी तरीक़ा से होंगे, क्योंकि आपको मैंने लास्ट वीडियो में ही बताया था कि उन्होंने बहुत ही तरीके की व्यवस्था की है, सैनिटाइजर्स किएंगे, आप सबका वहाँ पे हर एक रकम का इंतज़ाम किया जाएगा। तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो उन्होंने स्कूल को लेकर क्या क्या कहा है वो देख लेते हैं। देखते फ्रेंड्स, सबसे पहले स्कूल को लेकर जो पार्थ चैटर्जी ने कहा है, सबसे पहले है कि स्कूल जो है वो किसी तरीक़े से पूरा जुलाई तक बंद रहेगी। ऐसे हमारे माननीय जो चीफ मिनिस्टर श्री ममता बनर्जी ने भी यही कहा था कि स्कूल को अभी किसी भी तरीक़ा से ओपन नहीं हो सकते हैं। इसके बाद एकेडमिक सेशन अभी पॉसिबल नहीं है इस सिचुएशन में, किसी भी प्रकार का एकेडमिक सेशन को स्टार्ट करना नई तरीक़ा से, चाहे वो स्कूल हो या कॉलेज हो, तो इसीलिए रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। एक नया एकेडमिक सेशन सभी स्टार्ट होना पॉसिबल नहीं है। और फिर से अगर हम लोग फ़ीस की अगर बात करूं तो आ, स्कूल फ़ीस जो है बहुत ही सारी आ, देख रहे हैं, पेरेंट्स हों टीचर्स हों, आंदोलन निकाली जा रही है। आखिर बहुत ही सारी केसेस ऐसे वेस्ट बंगाल में हुई हैं। तो जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर ने कहा है कि सारी स्कूल्स और जो है प्राइवेट हो या आप गवर्नमेंट्स हो तो इस जो फ़ीस थोड़ी सी ना ली जाए और थोड़े से मैनेज करना होगा उन्हें और इसके बाद जो फ़ीस भी बढ़ाई ना जाए। अगर आप नई क्लास पे एक आ रहे हैं, एक बच्चा प्रमोट होकर तो उनकी फ़ीस भी इस साल किसी भी तरीक़ा के पॉसिबल्स नहीं है। अगर किसी भी अगर स्कूल या प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, अगर किसी भी तरीक़ा से फ़ीस अगर इंक्रीज़ करती हैं तो उन में भी एक्शंस भी ले सकती हैं गवर्नमेंट द्वारा। तो स्कूल जिस तरीक़ा से परेशान है, पेरेंट्स जिस तरीक़ा से आंदोलन निकाल रहे हैं, आप देख सक रहे हैं। इसके बाद माध्यमिक की जो रिज़ल्ट है वेस्ट बंगाल की, वो बोला जा रही है अगस्त तक आ सकती है। आइए फ्रेंड्स, अब जो है कॉलेज स्टूडेंट्स के बारे में जान लेते हैं कि जितनी भी सारी first year and second year के स्टूडेंट्स के बारे में फ़िलहाल अभी तक कोई अपडेट नहीं है, लेकिन उन्होंने इतना कहा है कि जो आगे भी मैंने आपको बताया था कि जो फर्स्ट सेमेस्टर फर्स्ट ईयर वाले और सेकेंड ईयर वाले स्टूडेंट्स की उनकी तैयारी चल रही है कि आपकी प्रीवियस मार्क्स लेकर और इंटरनल असेसमेंट कुछ मार्क्स देकर आपको नेक्स्ट सेमेस्टर्स के लिए प्रमोट की जाए, क्योंकि इस दौरान अभी यूनिवर्सिटी जो है वो वो आपकी एग्ज़ाम्स करवाना पॉसिबल नहीं है एकदम। तो इसी के विषय में एक मॉड्यूलर जो है वो जारी करेंगी आपकी यूनिवर्सिटी और वो अपडेट आपको कॉलेज की यूनिवर्सिटी की वेबसाइट में आपको मिल जाएगी। तो ये दौरान अभी चल रही है फ़र्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं, तो ये आप गारंटी है कि आप एग्ज़ाम होना आपकी इम्पॉसिबल सा है और आपकी मॉड्यूलर की वेट कीजिए, आपकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है आपकी कॉलेज की वहाँ पे आ जा सकती है। और अगर फाइनल ईयर की स्टूडेंट्स की बात कर लूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट से आइए देख लेते हैं। और हमारे फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स की बात करूँ, जितनी भी सारे फाइनल ईयर्स के स्टूडेंट्स हैं आ, उनकी तो एग्ज़ाम हंड्रेड परसेंट होने वाली है। और सीधी और हमारे जो एजुकेशन मिनिस्टर है उन्होंने कहा है उनकी एग्ज़ाम थर्टी फर्स्ट जुलाई के अंदर रिजल्ट्स भी आउट करवाने की कोशिश कर रहे हैं वह पूरे चेष्टा से, क्योंकि फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स उनकी नौकरी की भी जो आप आपकी जो जॉब्स की भी एक बहुत ही बड़ी इंपॉर्टेंस हो जाती है अगर आपकी एग्ज़ाम्स और रिज़ल्ट्स भी दोनों जल्द से जल्द वो सॉर्ट आउट करने की ढूंढ रहे हैं। और आपकी जो एग्ज़ाम है वो इस प्रकार से होंगी फ्रेंड्स, जैसे कि फिफ्टी फिफ्टी मार्क्स जो हैं वो आपको प्रीवियस एग्ज़ाम की तरफ से आपकी होने वाली है और जो फिफ्टी मार्क्स है वो आपकी इंटरनल असेसमेंट होंगे या आपकी कुछ प्रोजेक्ट्स वर्क होंगे या होमवर्क्स हो सकते हैं। और आपके जो एग्ज़ाम होंगे वो भी ऑनलाइन लेने के माध्यम से वो पूरी की पूरी कोशिश कर रही है आपकी जो गवर्नमेंट्स हैं फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स के लिए। तो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स के लिए एग्ज़ाम होने वाली है और गवर्नमेंट की तरफ से पूरी चेष्टा है कि आपकी एग्ज़ाम ली जाए और तुरंत। और इन्होंने साफ साफ ये भी कह दिया कि थर्टी फर्स्ट जुलाई के अंदर आपके रिज़ल्ट और आपकी जो भी डिसीजंस होंगे, भले ही आपके फिफ्टी मार्क्स जो प्रीवियस होने वाले हैं और 50 मार्क्स आपके जो इंटरनल मार्क्स से आएंगे। वो किस तरीके से होंगे वो भी आपको एक मॉड्यूलस बना के आपकी जो कॉलेज की वेबसाइट है वहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा। किसी भी प्रकार का डाउट हुआ तो डिस्क्रिप्शन में ज़रूर मुझे कमेंट कर कर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।